हेलो गाइस हेलो गाइस मैं हूं संतोस्कुमार दांगी आपका हमारे इस यूटूब चैनल पर स्वागत है आज हम आपके लिए जो क्लास 11 की जो इंग्लिश बुक है होर ने भिल उसका जो फर्स्ट लेसन है उसका आज हम हिंदी एक्स्प्लेन आपके लिए लेकर आए हैं य कि हम अब तक इसी प्रकास से के जितने भी सारे व्डियों से हम पोचा सके तो दा पोटेट आफ एलडी रिटन बाई खुस्वन सिंग तो अब दा पोटेट आफ एलडी पोटेट पोटेट मिंस क्या होता है सब से पहले तो हम यह जानेंगे पोटेट मिंस होता है एक जो कि खुस्वन सिंग ने लिखाया देखते हैं हम इसका हंदी एक्स्पेंग मैं ग्रेंड मादर मेरी दादी जी लाइक एवरिबडी से ग्रेंड मादर वास एन ओल्डे वोमिन जो कि जो दूसरे लोगों की जो दादी मा होती हैं उनकी दादी मा के समान एक रुद्ध महिला थी सी हैड बीन ओल्डे वहाँ एक वरिद्धा थी एंड रिंकल्ड फॉर्दा थी एंड रिंकल्ड फॉर्दा ट्वेंटी यस देट आई हैड नौन हर मैं उन्हें कम से कम बीस वसो सो उनको जानता था उनके चहरे पर जुरियां थी रिंकल्ड थे पॉपिन सेड लोग कहते हैं देट की सी हैड वान्स बिन यंग एंड प्रेटी वहाँ किसी समय बहुत अधिक जवान और सुन्दर भी थी एंड हैड इवन हैड अहस्बेंड और उनका कोई एक पती भी था इस बात पर विश्वास करना थोड़ा सा कष्ट पत था इस बात पर विश्वास होता ही नहीं था कि भी उनका भी कोई एक पती होगा जो मेरे दादा जी थे उनका ड्रैविंग रूम में जो मेंटल पिस यहने कि जहां पर अगनी से संबद्धित कारे किया जाता है चूला आदिका कारे उसके उपर उनकी एक तस्वीर लगी वी थी वोरा बीक टर्बन वहां उस तस्वीर में एक बड़ी सी पगड़ी बांदे होए थे और एंड लूज फिटिंग क्लोट्स और थोड़े ढीले ढाले कपड़े उस फोटो में वहां पेने होए थे His long white beard covered the best part of his chest और उनका उनकी जो दाड़ी थी Beard उनकी जो दाड़ी थी ना वो उनका जो सीने का जो हिस्सा है वहां उस सीने के हिस्से तक को वहां cover कर रही थी And he looked at least a hundred years old और लगबग लगबग उनकी जो उम्र थी ना वो लगबग सो वर्षो की आयू के वहां उस पोटो में उस portrait में वहां लग रहे थे He did not look the short of person who would have a wife or children वे इस प्रकार के व्यक्ति नहीं लग रहे थे यनि कि मानोवा देखने में इसा नहीं लग रहा था कि वहां उनकी कभी भी पतनी और बच्चे भी थे वे इस प्रकार के व्यक्ति नहीं लग रहे थे वहां He looked as if he could only have lots and lots of grandchildren वे ऐसे दिखते थे जैसे उनके बहुत सारे नाती पोते या बच्चे होंगे Lots यनि कि बहुत सारे बहुत जादा नाती पोते या बच्चे होंगे He looked as for my grand mother being young and pretty जहां तक कि मेरी दादी मा का सवाल है वहां जवान और सुन्दर होने की बात है यनि कि वहां सुन्दर और जवान दिखती थी या जो विचार है ना मुझे कापी बार बार बहुत ज़दा सचेतित करता था इस बात से कि वहां युवा भी थी जवान भी थी और सुन्दर भी थी वहां she often told us of the games वहां कभी-कभी अपने बच्पन की खेलों को बताती थी या किस प्रकाश से वहां बच्पन में खेलती थी कि नहीं खेलती थी इन सभी खेलों के बारे में वहां आमें समझाती थी इस प्रकाश से प्रदल लगते हुए हमारे साथ में वहां कभी तो कहानिया सुनाती थी कभी हमारे साथ में खेलती थी इस प्रकार के सारी एक्टिविटियास वह हमारे साथ में करती थी शी हैड आलवेस बिन शौर्ट वहां हमेशा से छोटी थी यानि कि उनकी जो हाइट थी वह थोड़ी सी शौर्ट थी छोटी थी एंड फेट यह और थोड़ी सी मौटी एंड स्लाइटी बैंट स्लाइटी बैंट यहने के सामने की ओर थोड़ा सा जुकना आगे की तरफ जुकना हर फेस वाजे क्रिस क्रोस आप रिंकल्स रनिंग फ्रॉम एवरिवेर तो एवरिवेर जो उनका जो चेहरा था न वो देखने में मानो एक तरफ से क्रिस क्रोस इने की चेहरे पर जुरिया पढ़ना लाइने हलके हलके सी लाइने हो न वो क्रिस क्रोस के समान इधर से उदर ह we were certain हम जब से उन्हें जानते थे भई जब से हम उनके बारे में हमने सुना है she had always been as we had known her वहा ऐसे दिखती थी मानो जैसा की हम उनको बहुत पहले से ही चानते हैं old वहा वरद्ध so इतना terribly old वहा इतनी वरद्ध के समान हो सकती थी जैसे की जितनी वरद्ध होना चाहिए she could not have grown older वहा वरद्ध के समान जैसे वहा कभी भी वरद्ध हुई नहीं रही है वो हमेशा एकी समान दिखने में लगती थी and had stayed at the same as for 20 years और इस प्रकासे में उनकी जो मैं यदि उनको बार बार यदि देखता था तो सिर्फ मुझे इसी बात का में लगातार उन्हें 20 वासो से एक ही चहरा उनके चहरा में कोई परिवर्तन नहीं हो रहा था और मैं उन्हें लगातार 20 वासो से देख रहा था सी कुड नेवर हैव बिन प्रेटी और वहा कभी ऐसा की वहा कभी भी जवान नहीं थी या थी इस प्रकार का परिवर्तन मुझे कभी भी उनमें देखने को नहीं मिल रहा था बट सी वास आलवेज ब्यूटिफोल किन्त वा हमेशा बहुती अच्छी और सुन्दर देखने में हमेशा सुन्दर थी सी होबल्ड अबाउट दा हाउस इन स्पोर्टलेस वाइट वित वान हैंड रेस्टिंग ओन हर वेस्ट तू बैलेंस हर स्टॉप सी होबल्ड अबाउट दा हाउस वहाँ घर में थोड़ा सा लंगडाते हुए यानि कि थोड़ा सा जूख कर चलना या लंगडाते हुए वहाँ चलती थी स्पोर्टलेस वाइट वित दा वन्स हैंड रेस्टिंग ओन हर वेस्ट अब दा बैलेंस हर इस टूप और उनका जो हाथ था था न वो एक हाथ पीछी की तरह उनका एक हाथ पीछी यहनिकी पीछे का जो हिस्सा था पीछे की हिस्से पर वहाँ रख कर थोड़ा सा आगए ब सिचतित होता था और एडिवर ओदर टेलिंग धा बände सедьट सो हारaker रोजरी ऑर वहां कि है इस बात से भी हमें संचीत करती थी कि दूसरों के अपने हाथ में माला का जपना यहनि की वहाँ रोजरी रोजरी मिन्स होता है चंदन की माला वहाँ उस चंदन की माला को हिना वो हमेशा बार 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 उसको जाप करती थी उससे हर शिल्वर लॉक्स वे इसके टारड अंटाइडली ओवर हर पेल और उनके जो सपेज जो भैतरी जो बाल थे यानि कि यहाँ पर जो सिल वो बैतर ती बाल के समान उदास और धसे हुए चेहरे पर भिकरते हुए होते थे यहने कि उनके बाल जो होते थे न वो हमेशा खुले उस चेहरे पर रहते थे पाकार्ड फेस और पाकार्ड फेस एंड हर लीप से और उसके बावजुद भी वहां हमेशा कभी उनमें उदास पन या धसे हुए चेहरे पर भिकरे वे बाल उनके होट लगातार प्रातना करते हुए बुदबदाते रहते थे हाँ वहां कभी सुन्दर भी थी वहां मानो देखने में ऐसा लगता था कि वहां कभी कभी वहां सर्दियों के समान परवत के समान सर्दियों में सपेद स्वच एंड एकस्पेंस आप यूर वायट सेनरी ब्रेथिंग पिस एंड कॉन्टेंट मेंट यहनि की सेनरी का ताथ पर यहां पर एक खुशनुमा सा चित्र जो दिखाए दे आपको इस प्रका थी कॉन्टेम्ट इस प्रकास से यहां पर आपका फर्स्ट चेप्टर फिनिस होता है इसका सेकंड चेप्टर हम जल्दी ही आपके लिए लेकर आएंगी प्लीज प्लीज यह आप चैनल पर ना है तो चैनल को सबस्क्राइब कीजिए थैंक यू फॉर वाचिंग इस वीडियो हेलो गाइस मैं हूँ संतोस कुमार दांगी और हम आपको जो क्लास 11 की जो भुक है हॉर नबिल उसका जो फर्स्ट लेसन है दा पोटेट आफ लेड़ी जो की खुस्वन सिंग ने रचा है हम उसका सेकंड चेप्टर आपके लिए लेकर आए हैं तो हम यहां पर देखते हैं हम सेकंड चेप्टर की स्टार्टिंग करते हैं देखते हैं यहां चेप्टर आपका यहां से शुरू होता और यह चेप्टर आपको एक्जाम की देश्ट से इंपोर्टेंट भी चेप्टर है इसको अच्छी तरह से आप समझना और प्लिज जी आप चैनल पर नहीं है तो प्लिस चैनल को सबिस्क्राइब लाइक शेर जरू करना देखते हैं हम इसकी शुडवात माई ग्रेंड मदर एंड आई वेर गूड फ्रेंड्स मेरी दादी और में हम दोनों एक दूसरे के बहुत ही अच्छे मित्र थे मैरे माता पिता ने मुझे उनके साथ में छोड़ा था जब वे सहर में रहने के लिए चले गए थे एंड वेर कॉंस्टेंटली टूगेदर और अब हम दोनों एक साथ दोनों एक दूसरे के साथ में बहुत अच्छे से रहना हमने शुरू किया शी यूज़ टू वोक अप वाक मी अप इन दा मॉर्निंग वह हमेशा की तरह मुझे सुबह प्राता हा उठाती थी एंड गेट मी रेडी फोर इस्कूल और विद्याले के लिए मुझे तयार करती थी she said वहा कहती थी she said her morning prayer in the monotonous sing song वहा पृत्ते एक दिन सुबह की लगतार प्रातना करती थी monotonous यान की लगतार प्रातना करना sings song यान की की गीत गाना जब तक की while she bathed वहा मुझे नलाती थी and dressed me in the और वहाँ मुझे कपड़े पहनाती थी dress पहनाती थी in the hope इस आसाओ के साथ में that की I would listen उन्हें बहुत अच्छे से सुनता हूँ and get to know it by hearing और उनकी पृत्येक बात को मैं अच्छे तरह से सुनता और समझता हूँ I listened मैं उन्हें सुनता था because क्योंकि I loved her voice में उनकी आवाज को बहुत अधिक पसंद करता था उनके आवाज में बहुत अधिक प्रेम करता था but never bothered to learn it किन्तो मैंने उसे सिखने की कभी भी जिग्या सा पैदा नहीं की यानि कि मैंने उसे कभी भी सिखने का प्रियास नहीं किया ये प्रेम करते हैं इन ये वोड़ फेच माई वोड़न स्लेट विच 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 शी हैड ओलरेडी वाज़डी जो वा मेरी जो लकडी की जो स्लेट होती थी यनि की पत्टी होती थी वहाँ प्रित्ती एक दिन पहले से ही उसे धोकर साब करके के पहुंच कर और एक रख देती थी और उसके साथ में विचिस सी हैड अल्रेड़ी वास्ट एंड प्लास्टर विद येलो चाक और उसके साथ में एक प्लास्टर करके प्लास्टर कर की तैयारी करके रख देती थी और उसके साथ में पीला कलर का चाक का डिबा यह चाक भी व की जो दवाद होती है नहीं कि मिट्टी का जो वरतन होता है वहां उसके साथ में जो इंक भरावा रहता था वहां उसके साथ में रखती थी एंडा रेड पैन और एक साथ में लाल कलर का पैन इनको सभी को जितने भी सारी सामागरी थी टाइदें टाइदें आल इन बंडल बं a breakfast of a thick एक मोटी बासी रोटी जिस पर थोड़ा सा यने की stale chapatis with a little butter and sugar spread on it यने की एक मोटी सी रोटी जिम उजे नास्ते के लिए जिस पर थोड़ा सा मख़न वा शकर फेला कर मेरे साथ में मुझे रख देती थी जिसका में सुभा अफ्टरा ब्रेकफ़स्ट आपे थी जिसका मैं नास्ता के लिए या नास्ता में जिससे में करता था और वहाँ अपने जो जितने भी सारे गाउं के जितने भी सारे कुत्ते थे उनके लिए बासी रोटिया हमेशा वहाँ साथ में रखती थी मैं ग्रेंड मदर अल्वेज वेंट तो इसकुल वित मी में दादी जी हमेशा मेरे साथ में इसकुल साथ में जाती थी बिकोज क्योंकि दा इसकुल वाज अटेजड टू धा टेंपल जो इसकुल था वहा उस मंदिर से अटेजड था यहने कि वहाँ उस मंदिर से जुड़ा हुआ था दा प्रिस्ट प्रिस्ट मिन्स पुजारी जो दा प्रिस्ट ताट अस दा अलफाबेट जो पुजारी थे वहां हमें अलफाबेट यहने की वर्ण माला वर्ण माला का वहां हमें ज्यान देते थे in the morning prayer उस सुभा की प्रात्ना को और सुभा की प्रात्ना वहां आमें सिखाते थे while the children sat in rows row on either side of the वरंडा singing the alphabet और जो बाकी की जब तक की जो दूसरे बच्चे थे वहां उसी वरंडा में यनि की जो खुला जो दालान होता था उस खुले दालान में लाइन में रो में पंक्ती बद वहां पर बेठे हुए रहते थे और दा प्रेयर इंदा चौरास और जितने भी सारे उस बरामदे में बेठे हुए बच्चे सारे एक दूसरे के पीछे बैठे रहते थे और सुबह की प्रातना वहाँ पर करते थे My grandmother's मेरे दादीजी से इंसाइड एंसाइड गेडिंग दा Scriptures और जो मेरे दादीजी थी न वहाँ जो मेरे दादीजी थी वहाँ वहाँ पर वहाँ भी बैटकर साइड में एक तरफ बेट कर धार्मिक किताबे वह पढ़ती थी scriptures means धार्मिक किताबे धार्मिक books when जब we had both finished जब हम दोनों हमारा कारे समाप्त कर देते थे तो we would walk back together तो हम वापस एक दूसरे के साथ में वापस आते थे this time the village dogs would meet us at the temple door और उस समय हमें जो गाओं के जो कुत्ते होते थे वो सारे कुत्ते उस मंदिर के दरवाजे पर हमें मिलते थे they followed us to our home growling और वहाँ भोखते हुए हमारे पीछे पीछे हमारे घर तक वहाँ आते थे growling means भोखना शोर करना and fighting with his other और एक दूसरे से लड़ते हुए for the chapattis उन रोटियों के लिए we throw to them और इस प्रकास से वहाँ आमारी पीछे पीछे हमें घर तक फोलो करते थे when when my parents were comfortably settled in the city जब मेरे माता पिता अच्छी तरह से सहर में shift हो गए यनि कि मेरे जब मेरे माता पिता आराम से सहर में बस गए तो they sent for us तो उन्होंने हमें वहाँ बुलाया और उन्होंने हमें वहाँ पर बुला लिया that was a turning point in our friendship अब हमारी जो मित्रता थी मित्रता यनि कि हमारे मेरे और मेरे दादी की जो मित्रता थी यहां हमारी मित्रता में एक mode आ गया एक turning point आ गया although we shared the same room हला कि यह यद्दिपी हम एक ही कमरे में रहते थे में और मेरे दादी हम हला कि एक ही कमरे में रहते थे माइग्रेंट मदर नो लोंगर कैम टू इसकुल वित में अब जो मेरे जो दादी थी ना वो अब मेरे साथ में इसकुल में नहीं आते थी यहने कि अब वहाँ वो घर पर ही रहते थी I used to go to an English school in a motor bus क्योंकि अब में motor bus में अंग्रेजी इसकुल जाया करता था यहने कि मैं अब किसी English medium में या अंग्रेजी इसकुल में मुझे प्रवेस दिलाया गया था There were no dogs in the streets अब वहाँ पर गाउं की जो गलिया होती थी सडक्य होती थी वहाँ पर कुट्टे उन्हें देखने को नहीं मिले यह वहाँ पर कुट्टे नहीं थे And she took to feeding sparrows in the courtyard of our city house और हमारा जो अब वहाँ पर क्या होता था कि जो इस शहर में जब वो जैसे ही चले गए तो वहाँ पर उसे चुडियो को रोटी खिलाने का काम शुरू उन्होंने कर दिया Is the years ruled by we saw less of each other अब इस प्रकास से कहीं worse व्यतीत हो गए जैसे तेसे साल दर साल बितते गए और we saw less of each other हम एक दूसरे से बहुती कम मिल पाए for the same time they continue to walk me up किन्तु कुछ समय तक तो मुझे सुभा उसी समय जिस समय में मुझे गाउं में उठाया जाता था उसी समय मुझे वहाँ पर भी समय उठाया गया and get me ready for school और मुझे विध्याले के लिए school के लिए तैयार किया गया when? जब I came back जब मैं वापस आता था तो she would ask me तो वहाँ मुझे पूस्ती थी what the teacher had taught me कि मुझे सिख्षक ने क्या पढ़ाया है किस प्रकार की सिख्षा दी है तो I would tell her English words तो मैंने उन्हें अंग्रेजी सब्द बताए मैंने उन्हें कहा कि आज मुझे अंग्रेजी सब्द सिखाए गए and little things of western science और मुझे पास्चत का जो विध्यान है उसकी सिख्षा के बारे में मुझे बताया गया the law of gravity और मुझे कुछ गुरुत्वा कर्शन का सिद्धान्त बताया गया gravity means गुरुत्वा कर्शन आरकीमेडेज आरकीमेडेज प्रिंसिपल आरकीमेडेज का सिद्धान्त मुझे बताया गया the world being round कि और या विश्वू गॉल है इस प्रकार से मुझे विध्यले में शिक्षा दी गई ग्राउड इटेसी आदी दिस मेड हर अनहेपी किन्तु यह जितनी भी सारी जो बात थी ना इसने उन्हें थोड़ा और दुखित किया मतलब इससे वो खुश नहीं हुई she would not help me वहां मेरी साइता नहीं कर सकती थी with my lesson मेरे जो पाठ का जो काम था था जो गाउं में वो करती थी इस प्रकार का वासार में नहीं कर पाई she did not believe in the things they taught at English school और वहां इस बात पर विश्वास नहीं करती थी कि उन्हें इस अंग्रेजी स्कूलों में किस प्रकार की सिक्षाय दी जाती है and was distressed that where was no teaching about God and the scriptures नहीं कि वहां इससे तनावपूर्ण महसूस करती थी वहां distressed होती थी कि वहां पर अंग्रेजी विद्ध्यालों में भगवान और धार्मिक ग्यान नहीं दिया जाता है इस प्रकार से वहां नराज थी one day एक दिन I announced मैंने घोषना कि मैंने कहा that कि we were being given music lesson कि मुझे संगीत का ग्यान मुझे दिया गया एक दिन मैंने कहा कि मुझे संगीत की सिक्षा मुझे दी गई तो she was very disturbed तो वहां उससे बहुत अधिक बादित हुई मतलब वहां उससे नराज हुई क्योंकि to her music had loud associations भै उनका मानना है कि जो संगीत होता है न वो उनकी सामाज में उनके रहन साहन में ये ठीक नहीं है इट वाज दा Monopoly of Harlots and Vegas भै उनका मानना ये था कि जो संगीत का जो काम था न वो यहाँ भै जो नीचे लेवल के लोग है भिकारी है या वेश्या है इस प्रकार के लोगों को वहाँ समझते थी कि इस प्रकार के लोग संगीत का काम करते है and not meant for gentle folk और वहाँ किसी सभी अक्तिव के लिए नहीं होता था कि किस प्रकार से कैसे उन्हें ग्यान मिले she said nothing वहाँ मुझे कुछ नहीं उन्होंने मुझे कुछ नहीं कहा but her silence meant disapproval किन्तु उनकी जो चुपी थी ना मतलब क्यों किस प्रकार से सांत थी इसका मतलब यह इस प्रस्ट लगता था कि वहाँ उससे आसामत थी उससे वहाँ सामत नहीं थी she rarely talked to me after that किन्तु इसके बाद में वहाँ मुझे कभी कभार ही बूलती थी मतलब उसके बाद में वहाँ ज्यादा समय तक मुझे से बात नहीं करती थी when when I went up to university जब मुझे विश्विध्याले में मैंने जब प्रवेस लिया मुझे विश्विध्याले में प्रवेस दिलाया गया तो I was given a room of my own तो वहाँ पर मेरा खुद का एक अलग कमरा था the common link of friendship was snapped अब जो हमारी जो मित्रता की जो link थी जो कड़ी थी snapped means कड़ी जो हमारी जो मित्रता की कड़ी थी वहाँ दीरे दीरे टूटती सी लग रही थी यहने कि वहाँ उससे भी हम दूर होते चा रहे थे my grandmother accept her seclusion with regination जो मिरे दादी थी ना जो मिरे दादी ने अपने एकांत को विक्रित करते वे seclusion means एकांत एकांत को विक्रित करने का अब दीरे दीरे एकांत में रहने का उन्होंने उसे स्विकार कर लिया कि भई अब में धीरे धीरे मुझे अब अखेले को ही रहना है see rarely left her spinning will to talk to anyone अब उसके बाद में उन्होंने क्या किया किया कि वहां कभी-कभी तो अपने जो एक चर्का होता था जिससे वहां धाओ का गया करती थीूझे को किसी से बात करने के लिए रोकती parti थीुश हूँश start एक दूसरे से बात करना अन्होंने थोड़ा-थोड़ा कम कर दिया from sunrise to sunset she said by her will spinning अब वह है यानि कि सुबा से लेकर उदे से होकर तो sunset यानि कि सुर्य अस तक वह अपने चर्की के पास में बैठती थी और चर्के में ही काम करती थी and reciting prayers और वह प्रातना किया करती थी रिसाइटिंग करती थी यानि कि प्रातना करती थी only in the afternoon only in the afternoon she relaxed for a will to feed the spurs मात्रवा जो धोपर का जो समय होती थी उसमें थोड़ा बहुत आराम करती थी और उस थोड़े से आराम में वहाँ चीडियों को भोजन कराती थी यानि कि चीडियों को वहाँ दाना देती थी इसपरस में चीडिया विल सीचेट इन दा वरंडा ब्रेकिंग दा ब्रेड इंटू लेटल बेट से और जो बरंडा होता था उसमें वहाँ बरंदी में छोटे से जो चोटे मोटे जो टुकडे होते थे ही उन टुकडों को बैट कर सीख़ों चीडियों में चारों तरफ थे आप चेर्पिंस लिए शिकडों से अधिक निकी कहीं सारी इस परणे में उन्हें देखने को टे थी और कहीं सारी चिडिया चाहकत ओए आवाच करते हुए अपने उन इसा वहीं उस अन का कद्र ini में कॉतु हो जाती थी और काला हल करते हुए वही पर वो खाना खाने के लिए आती थी कुछ चिडिया some even sat on her head और कुछ चिडिया तो उनके कंदों पर उनके टांगों पर उनके पाओं पर या उनके मस्तिस्क पर आकर बैड़ जाती थी उनके सिर पर बैड़ जाती she smiled but never shook them away वहां उनसे कभी भी बोर नहीं होती थी और वहां उनने देख कर बहुत अदिक मुस्कराती थी और उनसे भी वो चिडिया नहीं डरती थी it used to be the happiest half hour of the day for her और उनका जो पूरा जो दिन होता था यहा समय उनके लिए दिन का सबसे खुश नूमा समय होता था बहुत ही अच्छा समय होता था when जब आई डिसाइड़ तो गो अबरोड फॉर फ्यूचर इस्टड़ेश जब मैंने आगे अध्यन के लिए विदेश जाने का निश्य किया तो I was sure और तो मुझे पक्का विश्वास था कि डेट माइग्रेंड वुड बी अपसेड माइग्रेंड मॉडर वुड बी अपसेड कि मेरे दादी आशंत हो जाएगी बही मेरे दादी जी है ना वो अब इतना खुश नहीं रहेगी I would be away for five hours में पाँच वर्सों के लिए उनसे दूर रहूंगा और end at her as one could never tell और उनकी उम्र को देखते हुए कोई नहीं कह सकता था कि क्या होगा बही कुछ भी हो सकता था उनकी उम्र बहुत ही ज़्यादा हो चुकी थी but my grandmother could किन्तु मेरे दादी कहा नहीं सकती थी भाई मेरे दादी ने मुझे कुछ नहीं कहा she was not even sentimental वह भावुक भी नहीं हुई भाई इतना बैचेनी sentimental में से भावुक होना वहाँ इतना अधिक भावुक नहीं हुई कि मेरा जाना और नहीं जाना के उनके उपर कोई प्रतिकरियाए नहीं हुई she came to leave me at the railway station वहाँ मेरे साथ में मुझे railway station पर छोड़ने आए किन्तु but did not talk किन्तु वह उन्होंने मुझे से कुछ नहीं कहा और show any emotion किन्तु और उन्होंने कुछ इस प्रकर के भाव भी नहीं दिखाए emotion means भाव her lips mood in prayer उनके जो होड़ थे वो prayer कर रहे थे प्रातना के लिए बार बार हिल रहे थे her mind was lost in prayer किन्तु उन्होंने अपने जो prayers थी प्रातना थी वहाँ उसे बिलकुल भी नहीं बठकी यानि कि वो अपनी prayer में लगी रही her fingers were busy telling the bits bits up her rosary और उनके जो हाथ थे उंगलियां थी वो उस माला को जपने का काम वो लगातार जारी रख रही थी silently चुपचाप she kissed my forehead उन्होंने चुपचाप मेरे मस्तिस्क को मेरे आगे के सिको चूमा and when जब I left जब मैंने उन्हें छोड़ा तो I cherished the most imprint as perhaps the last sign of physical contact between us वह उन्होंने उसका जो जब उन्होंने मेरे मस्तिस्क को चूमा मेरे सिर को चूमा जब में वहाँ चला तो मुझे ऐसा लगा कि यहां चुमन उनके वह मेरे भी शायद अंतिम शाररिक संपर्क होगा यहनी कि इसके बाद में शायद अब हम नहीं मिल पाएंगे ऐसा राइटर ने सोचा but that was not so किंतु एसा कुछ नहीं हुआ जिसा राइटर ने सोचा था किंतु एसा कुछ भी नहीं हुआ after five years I come back home वह पांच वहसे के बाद में जब राइटर वापस अपने घर आया and was made by her at the station तो उनकी दादी उन्हें वापस station पर मिलने आई she did not look a day older वहाँ एक दिन भी ज़्यादा बुड़ी नहीं लगी यनि कि वो पहले की जैसे पहले थी वैसा का वैसे ही राइटर को उनकी दादी दिखी she still had no time for words अभी भी उनके पास में सब्दों का कोई समय नहीं था यनि कि उन्होंने राइटर से कोई ज़्यादा बात नहीं की and will see claps in her arms I could hear her reciting her prayers और जब उन्होंने मुझे अपनी बाहों मिलिया तो मैंने उन्हें प्रातना करते हुए सुना यनि कि जब उनको राइटर ने railway station पर अपने गले से लगाया तो उस वक्त भी वहां reciting कर रही थी प्रातना कर रही थी even on the first day of my arrival मेरे आने के पहले दिन भी उनकी खुशी भरेशन मुझे दिखाई दिये her happiest moment where with her esporos whom she fed longer and with फ्राइवोलास रिबेकास और वहां उन्होंने उसके बाद में क्या काम सुड़ो कर दिया कि उनके जो चीडियों के जो सन होते थे यनि कि वो चीडियों को के साथ में जिने उस दिन उन्होंने ज़्यादा देर तक खाना दिया और मदूल जिड़िकियां भी दी यनि कि जो चीडियां होती थी उनको वहाँ खाली समय में खाना खिलने का काम उन्होंने किया. In the evening, a change came over her. किन्तु उस साम, साम को उन्हों में एक परिवर्तन आया. She did not pray. उन्होंने प्रातना नहीं की. She collected the woman of the neighborhood. उन्होंने जो आडोस पडोस की जितने भी सारी इस्त्रिया थी महिलाएं थी उनको उन्होंने एकटा किया. Got an old drum and started to sing. और उन्होंने एक पुराना drum साथ में लिया और गीत गाने शुरू किया. For several hours, the thump, the singing, the singing, the skins of the dill-prided drum. और उन्होंने कहीं समय तक यहने की बार बार कहीं टाइमिंग तक उन्होंने इस पुराने drum को बजाने का प्रिया और उन्होंने महिलाओं को भी उसमें समलित किया. And sing of the homecoming of various और घर आने वाले गीत, चिंताओं से मुक्त करने वाले गीत उन्होंने गाए. We had to persuade her to stop to avoid our training. बैए हमने उनको जितने भी सारे उन्होंने activities की, बैए इन सारी activities में उन्होंने अपने आपको अकेला नहीं छोड़ा. और उनके अंदर मानों उन्होंने आग्रा करना पड़ा कि हम इस से उन्हें तनाव पड़ेगा. भई उन्हें थोड़ा से तनाव पूर्ण हमने उन्हें देखा That was the first time since I had known her that she did not pray यहाँ पहली बार का वहाँ समय था जब मैंने देखा की वहाँ उस समय Hello guys, मैं हूँ संतोष कुमार दांगी और हम जो class 11th की जो English book है उसका जो first lesson है The Portrait of a Lady written by कुस्वान सिंग उसका third chapter हम आपके लिए लेकर आये ही तो यहाँ हम third chapter की सुरुवात कर रहे हैं और प्लिस जिदि आप channel पर नहीं हैं तो channel को subscribe किजिएगा दोस्तों मित्रों में share किजिएगा ताकि हम आपके किसी प्रकार के सारे वीडियो पोचा सके तो यहाँ आपका third chapter स्टार्ट हो रहा है आपका third chapter यहाँ से the next morning she was taken ill अगले दिन जब अगली सुबा वहाँ बीमार पड़ गई it was a mild fever उनको किस प्रकार का भुकार था हलका भुकार था the doctor told us that it would go वे doctor ने उसके बाद में उन्हें कहा कि वहाँ भुकार बहुती कम समय में चला जाएगा मतलब की भुकार उनका उतर जाएगा but my grandmother thought differently किन्तु मेरी दादी का जो मानना था या विचार था वो थोड़ा सा अलग था उनका जो मानना था वो कुछ अलग ही था she told us उन्होंने कहा कि that her end was near उनका जो अंत है वो अब नज़दी का गया है समीप आ गया है she said that उन्होंने कहा उन्होंने कहा कि since only a few hours before the close of the last chapter of our life उन्होंने कहा कि उनका जो जीवन है उनके जीवन का चुकी अंतिम अध्याई का जो कुछ समय उससे पूर्व कुछ ही घंटे बचे हैं इस प्रकार से उन्होंने कहा she had omitted to pray और उन्होंने जो प्रात्ना करना था वो कुछ समय पूर्व ही उन्होंने प्रात्ना करना छोड़ दिया था omitted means छोड़ना अता she was not going to waste any more time taking to us अता वो अब इससे ज़्यादा अधिक समय इस प्रकार की बातों में अपना समय वियर्थ खर्च करना नहीं चाते थी we protested means विरोध करना we protested हमने उनका विरोध किया हमने उनका इस प्रकार से विरोध किया कि भई ये जो उनका जो मानना ये बिलकुल गलत है but she ignored our protested किन्तु उन्होंने हमारे विरोध को नकार दिया हमने जो विरोध किया था ना उस विरोध को उन्होंने नकार दिया she lay peacefully in bed praying वो अपने बिस्तर पर प्रातना करती रही संती पूरवक रूप से प्रातना करती रही and telling her bits और वहाँ अपनी जो माला थी उस माला को वो गुमाती रही even before we could suspect इसके पहले कि हम उनके उपर सक करें suspect करें मिन्स शक करें कि भही जो उनका जो एसा विचार था कि जो writer की मा थी कि वो जो बोल रही है वो सब गलत है उनका जो विचार है एसा मानना एसा बिल्कुल भी कुछ भी नहीं है her lips stopped moving उनका जो होट का जो चलना था होट जो हिलना था वो अचानक बंध हो गया था and rosary fell from lapless fingers और उनके हाथ की जो माला थी माला उनकी उंगलियों से नीचे गिर गई a peaceful polar spread on her face एक शान्तिपूर्ण फीका पन उनके चहरे पर अचानक फेल गया और दिखाए दिया on her face and we know that she was dead और हम जान गए कि वहाँ अब मर गई है we lifted her off the bed and हमने उन्हें बिस्तर से उतारा और as a customary और जैसा की रिवाज है customary means धर्मिक रिती रिवाज customary led her on the ground उन्हें जमीन पर लेटाया and covered her with a red shroud और उन्हें लाल कपन से ढख दिया red shroud means coffin लाल कपन से उन्हें ढख दिया after a few hours of morning we left her alone to make arrangements for her funeral कुछ देर के तक शोक करने के लिए बाद हमने उनके अंतिम किरिया के संसकार के आयोजन है तू उन्हें वहाँ अकेला छोड़ दिया in the morning we went to her room जब दूसरे दिन सामको जब हम उनके कमरे में गए with a crude stranger to take her to a cremator क्रेमेट तो अंतिम संसकार के लिए हम उनके पास में जब गए तो हमने वहाँ पर पाया की the sun was setting शुर अस्त हो गया था and had it lit her room and वरंड़ा with a blaze of golden light जब वहाँ पर शुर अस्त होई चुका था उनके कमरे वा बरामदे में और उनके कमरे में जहां से म्रत अवस्था में उन्हें लाल कफं से ढखा गया था she lay where she lay did and she prepped in red straw भाई लाल कफं से उन्हें वहाँ पर ढखा गया तो 1000 आप इस परोशेट इस करड़ उन्दा प्लावर हजरों चीडियां उनके फर्स पराकर बैट गई थी चहक रही थी उनके अंदर आज कोई चाहाचाट नहीं थी वह चीडियां जो थी वो उस दिन there was no charging वो उस दिन वो चहक नहीं रही थी we felt sorry for the birds हमने उन पक्षियों को से माफी मांगी and my mother fetched some bread for them मेरी माने उन पक्षियों के लिए कुछ रोटियां लेकर आई she broke it into little crumbs और उन रोटियों को छोटे छोटे टुकडे करके उन पक्षियों के सामने रखे the way migrant mother used to जैसा की मेरी दादी मां हमेशा करती थी वैसा मेरी माने किया and threw it to them और उनके सामने ये सारे रोटी के टुकडे फैक दिये दाइसपरोस took no notice of the bread वो जो चिडियां थी वो जितनी भी सारे चिडियां ने उन पर जरासा भी ध्यान नहीं दिया क्योंके सामने खाना पड़ा हुआ है when we carried my grandmother's corpse up क्योंकि जब हम दादी मां के मृत शरीर को ले गए तो तो चिडिया चुप चाप ओड़ गई जब हम वहाँ से अमरी दादी मात को अंतिम संसकार के लिए जब वहाँ से ले कर जा रहे थे उस वक्त वो सारी चिडिया वहाँ से उड़ रही थी फ्ले अवेक्योट बेलकुल शानत रूप से वहाँ से वो निकल गई थी नेक्स्ट मॉनिंग जब दूस्तरे दिन सुभा दा स्वीपर स्वेप्ट दा ब्रिट करम से इंटू दा डेस्ट बीन अगले सुभा सफाई करम चारेने उन टुकडों को समेठा वा टुकडे जितने भी सारे टुकडे थे चोटे चोटे उनको कूडे दा निमें डाल दिया डस्ट बीन मिन्स कूडा डस्ट बीन मिन्स कूडा कच्रा जहां पर जिसमें डाला जाए ऐसा क्राम से मिन्स छोटे चोटे चोटे टुकडे करना इस प्रकास से यह आपका जो लेशन फरस्ट एदा पोर्टेट आफ एलेडी यह फिनिस्ट होता है और प्लीज सिद्य आप पर नए है तो चैनल को लाइक किजेगा शैर किजेगा सब्सक्राइब किजेगा ताकि मैं आपको यह 11 की जो बुक्स है इसका हूल डेटेल आप तक में पहुचा सकूँ थैंक यू टेक केर आफ यू